आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न है कि आवर्ती गति के दोलन गति होने के लिए क्या आवश्यक है? तो आइए देखते हैं हम इसको। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि आवर, आवर्ती गति क्या होती है। आवर्ती गति होती है कि जिसमें कोई पिंड है वो एक निश्चित समय अंतराल में, यानी कि पिंड निश्चित समय अंतराल में में निश्चित पथ पर अपनी गति को पुनः दोहराता हो। ठीक है, जैसा कि हम देखते हैं कि एक सूरज है और सूरज के चारों ओर पृथ्वी चक्कर लगाती है, यानी कि पृथ्वी सूरज के चारों ओर चक्कर लगाती है, तो वो चारों ओर चक्कर लगा रही है तो एक निश्चित समय अंतराल में हम देख सकते हैं कि एक हर एक साल के बाद पृथ्वी वापस उसी पथ को दोहरा रही है। जैसे कि ये सूरज हो गया और ये पृथ्वी हो गई, तो हर एक, जैसे कि यहाँ इस बिंदु से हमने मेजर करना शुरू किया, यानी कि मापना शुरू किया, तो पहले पूरी गति करेगी, उसके बाद यहाँ तक आने में वो एक साल लेगी, उसके बाद वापस वो इसी गति को प्रारंभ रखेगी। ठीक है, तो ये हो गई हमारी पृथ्वी। तो ये हमारी कैसी गति है? ये हमारी है आवर्ती गति। ठीक है, हमारी आवर्ती गति है। अब इस आवर्ती गति को दोलन गति होना है तो हम तो हम देखते हैं कि सबसे पहले दोलन गति की परिभाषा क्या होती है। तो दोलन गति क्या होती है? उसके अंदर एक माध्य स्थिति होती है और कण उसके माध्य स्थिति के इर्द गिर्द कंपन या दोलन करना चाहिए। ठीक है, एक माध्य स्थिति के इर्द गिर्द अगर कंपन या दोलन हो रहे हैं तो वो क्या है? वो है एक दोलन गति। तो इस दोलन गति में क्या हो रहा है कि इस दोलन गति में जो पथ है इसका, कि यहाँ पर गया फिर वापस आके इधर गया फिर वापस आके इधर आया, तो ये पथ तो हमारा निश्चित है और इसका जो समय अंतराल होता है ये भी एक निश्चित समय अंतराल होता है। तो हम कह सकते हैं कि हर एक दोलनी गति आवर्ती गति होती है, लेकिन हर एक आवर्ती गति का दोलनी गति नहीं हो सकती। जैसे कि पृथ्वी और सूर्य के बीच का चक्कर है, तो इस सूरज और पृथ्वी के चक्कर में कोई माध्य स्थिति नहीं है कि जिसके इर्द गिर्द पृथ्वी चक्कर लगा रही हो। तो अतः यदि आवर्ती गति को दोलन गति बनना है तो उसके लिए इसे इस शर्त का पालन करना होगा कि माध्य स्थिति के के इर्द गिर्द दोलन करे, इर्द गिर्द कंपन करे या गति करे। ठीक है, यानी कि उसको अपनी ये दो शर्तें तो दो शर्तों को तो मानना ही होगा, जो निश्चित समांतराल और निश्चित पथ की है, उसके साथ साथ उसको माध्य स्थिति के इर्द गिर्द कंपन भी करना होगा। तो इसी प्रकार एक आवर्ती गति दोलन गति हो सकती है, अन्यथा नहीं हो सकती। तो इस प्रकार हमारा ये प्रश्न हल हुआ।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।